नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। गायत्री महामंत्र। ओम भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। तस्मै श्रीगुरवे नमः। मित्रों, आज हम आपके लिए गायत्री से संबंधित एक विशेष जानकारी लेकर के आए हैं। सभी के मन में जिज्ञासा होती है, सभी पूछते हैं कि गायत्री मंत्र ही क्यों जपना चाहिए, ऐसा गायत्री मंत्र में है क्या जो हमें जपने से सर्वसुलभ कई चीज़ों की हमें प्राप्ति हो जाती है, कई समस्याओं का हमारा निराकरण हो जाता है। गायत्री माँ की उत्पत्ति कहाँ से हुई, हर व्यक्ति की एक जिज्ञासा होती है। आज हम आपके लिए इन सब सारी चीज़ों के बारे में जानकारी देंगे, लेकिन पहले हम आपको बताएं कि प्रकृति में हर क्षण परिवर्तन होता है, चाहे वो नदी हो, तालाब हो, झरने हो, पहाड़ हो, मकान हो, पशु पक्षी हो, जानवर हो, यहाँ तक कि मनुष्य हो, हर क्षण हमारे अंदर एक परिवर्तन हो रहा है। हम पैदा होते हैं धीरे धीरे बड़े होते हैं और उसके बाद में फिर धीरे धीरे हमारा शरीर क्षीण होते हुए चला जाता है और अंत में फिर जो है हम मृत्यु की आगोश में चले जाते हैं। ये प्रकृति का ध्रुव सत्य है कि जो जन्मा है वो चाहे किसी भी योनि का हो, जो जन्मा है उसे एक न एक दिन इस सृष्टि से जाना है। परिवर्तन किसमें नहीं होता है, सिर्फ एक ही चीज़ है, वो है परमात्मा, जिसमें अनादिकाल से वो चला आ रहा है, लेकिन उसमें एक सूत भी परिवर्तन नहीं हुआ है। हर चीज़ में परिवर्तन होता है, लेकिन परमात्मा में आज तक कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। परमात्मा परमात्मा जो है वो कभी परिवर्तित नहीं होता है। ये परिमात परमात्मा है कौन, इसे हम कैसे जानें? ऐसा एक वृतांत आता हमारे शास्त्रों में कि नारद मुनि की एक बार इच्छा हुई और वो भगवान विष्णु के पास में पहुँचे और बोले, मैं गायत्री के बारे में जानना चाहता हूँ कि गायत्री है क्या। तो भगवान विष्णु ने उन्हें बोला कि मैं यानी कई जन्मों से पानी के अंदर विश्राम कर रहा था, चारों ओर अंधकार था, न रोशनी थी, न कुछ था, न जीव था, न जंतु था, सिर्फ जल ही जल था। समस्त ब्रह्मांड में सिर्फ जल ही जल था। तब मेरी नाभि से एक कमल निकला और उसके जैसे वो निकलते निकलते पानी की सतह पर आया तो उसमें एक शक्ति का प्रादुर्भाव हुआ। जैसे उस शक्ति ने देखा कि मैं कहाँ से आया हूँ, मेरा प्रादुर्भाव क्यों हुआ है, तो बड़े असमंजस में पड़ गए। तो उन्होंने सोचा कि मैं खोजूं कि मैं जहाँ से आया हूँ वो जगह कौन सी है। तो वो पुनः नाभि कमल के अंदर, ना जो ना उसकी जो रहती है डंडी, उसके अंदर वो प्रवेश किए। प्रवेश करते गए, करते गए, करते गए, लेकिन उसका अंत उन्हें दिखाई नहीं पड़ा। थक हार करके वो पुनः आकर के और पानी की सतह पर उस नाभि कमल पर बैठ गए। जब वो बैठ गए तो उन्होंने देखा कि चारों ओर अंधकार है। उन्हें समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूं, मुझे किस लिए बुलाया गया है। तब उन्होंने आवाज़ दी कि भाई यहाँ पर कौन है, मुझे यहाँ पर किस लिए लाया गया है, मैं कौन हूँ।
तब वहाँ से एक आवाज़ आती है कि आप ब्रह्म के अंश हैं और आपके लिए सृष्टि का निर्माण करना है। तो उन्होंने बोला, मैं सृष्टि का निर्माण कैसे करूं और आप कौन हैं, आप मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रही हैं? तो उन्होंने बोला कि जिसकी नाभि के कमल से आप निकले हैं, मैं उन्हीं के एक अंश के रूप में जो है परब्रह्म हूँ, मैं ही परमात्मा हूँ, परब्रह्म हूँ मैं। तो बोला, परब्रह्म है कौन है आप? बोले, मैं गायत्री। तो बोला, आप मेरे समक्ष क्यों नहीं आती? बोले, मैं आपके समक्ष ही हूँ, लेकिन मैं, मेरा कोई स्वरूप नहीं है। मैं समस्त ब्रह्मांड के कण-कण में विराजमान हूँ, हर जगह मैं हूँ। तब उन्होंने बोला कि मैं सृष्टि का निर्माण कैसे कर सकता हूँ? तब आकाश मंडल में गायत्री मंत्र की प्रतिध्वनि होती है। गायत्री मंत्र की जो प्रतिध्वनि होती है, तो गायत्री मंत्र हमारे साथ बोले किस प्रकार से प्रतिध्वनि होती है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस प्रकार से गायत्री मंत्र की ध्वनि होती है और वो उन्हें बोलती हैं कि आप गायत्री की उपासना करिए। उन्होंने कई वर्षों तक गायत्री की उपासना की और फिर उनके अंदर वो शक्ति आई, तब फिर उन्होंने जीवों का निर्माण किया। जीवों का निर्माण कर दिया, लेकिन उसमें प्राण ऊर्जा कैसे हो? प्राण ऊर्जा के लिए फिर उन्होंने सविता की आराधना की। सविता ने सूर्य, तो सविता और गायत्री दोनों एक ही स्वरूप है, दोनों का एक ही रूप है। आप कभी सोचें कि जब तक हम जिंदा हैं, जब तक यानी हमारे अंदर प्राण है, तब तक लोग हमसे प्यार करते हैं। हम अपने शरीर की बड़ी उससे देख रेख करते हैं, इत्र लगाते हैं, बढ़िया बेहतरीन कपड़े पहनते हैं, शौक करते हैं, चश्मा लगाते हैं, घड़ी पहनते हैं, एक से एक चीज़ें करते हैं। लेकिन जैसे ही उसके अंदर से प्राण जाते हैं तो तुरंत घर के लोग बोलते हैं, भाई तुरंत इसके लिए हटाओ और तुरंत इसको शमशान घाट ले चलो। कितना भी प्रिय व्यक्ति क्यों ना हो, कितना भी प्यारा क्यों ना हो, लेकिन उसे ज़्यादा देर तक नहीं रखा जाता, क्योंकि उसके शरीर से बदबू आने लगती है। क्यों आने लगती है? क्योंकि उसके प्राण नहीं रहे। तो गायत्री क्या करती है? गयान प्राणान त्रायते स गायत्री, गयान प्राणाय त्रायते स गायत्री। गयान जो प्राणों की रक्षा करती है, तो जो गार, जो प्राणों की रक्षा करती है उसे गायत्री बोलते हैं। तो गायत्री हमारे प्राणों की रक्षा करती है। जो व्यक्ति गायत्री की उपासना करता है उसका आत्मबल मजबूत होता है, उसका सूर्य मजबूत होता है, उसके प्राणों की रक्षा माँ गायत्री करती है। तो जब नारद मुनि को भगवान विष्णु ने बताया कि मैं ही गायत्री हूँ, मेरा ही स्वरूप है, लेकिन उन्हें विश्वास नहीं हुआ। तब फिर वो जाकर के शंकर जी से मिले और शंकर जी से उन्होंने गायत्री के बारे में जानना चाहा। तो उन्होंने उस गायत्री का अर्थ बताया कि गायत्री मंत्र का अर्थ होता क्या है। गायत्री मंत्र का अर्थ होता है मित्रों, उस प्राण स्वरूप, दुखनाशक, सुख स्वरूप, श्रेष्ठ तेजस्वी, पापनाशक, देव स्वरूप परमात्मा को हम अपनी अंतरात्मा में धारण करें, वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सन्मार्ग की ओर प्रेरित करे। तो भगवान शिव ने उन्हें बताया कि गायत्री मंत्र का यह अर्थ होता है और इसको जो भी व्यक्ति जपता है सर्व सुलभ सुलभ मंत्र है। इसके जपने से हर व्यक्ति की हर प्रकार की मनोकामनाएं बड़े जल्दी सिद्ध होती हैं, क्योंकि गायत्री जो है वो परब्रह्म है और ब्रह्मा जी ने गायत्री की तपस्या करके ही ब्रह्मांड की रचना की। तो बोले ब्रह्मांड, ब्रह्मा जो है वो सृजन करता है, वो सृजन करते हैं और विष्णु जो है उनका पोषक करते हैं, उनका पालन पोषण करते हैं। और बोले शिव यानी मैं स्वयं, मैं जो है उसका संहार करता हूँ। यानी जब हम पैदा होते हैं तो हमारा सृजन किसने किया? ब्रह्मा ने। जब हम बड़े हुए हमारा पालन पोषण किसने किया? विष्णु ने, यानी माँ गायत्री ने। उसे हमें, उसने हमें प्राण दिए, सविता ने हमें प्राण दिए। और फिर उनका संहार कौन करता है? भगवान भोलेनाथ। तो इस सृष्टि का जो है संतुलन किस प्रकार से बना रहे, उस संतुलन को बनाने के लिए इन तीन शक्तियाँ काम करती हैं। तो मित्रों, हर व्यक्ति जो जन्मा है उसकी मृत्यु अवश्य होती है और गायत्री मंत्र आज का मंत्र नहीं है, यह अनादिकाल का मंत्र है। और फिर इसी से ब्रह्मा जी ने चारों वेद वेदों का भाष्य किया। यदि हमारे वेद कहीं लुप्त हो जाते हैं तो चिंता करने की कोई बात नहीं रहती, क्योंकि गायत्री मंत्र एक ऐसा मंत्र है जिसमें पूरी शक्तियाँ छुपी हुई हैं। पुनः कोई जब उसका जानकार आएगा तो वो वेदों की पुनः उसकी रचना कर सकता है गायत्री मंत्र की तपस्या से। तो मित्रों, गायत्री मंत्र की जिन लोगों ने भी तपस्या की उन्हें आशातीत सफलताएं प्राप्त हुई हैं।
तो इसलिए आज हमने इस चीज़ को इसलिए बताया कि गायत्री मंत्र कोई ऐसा नहीं है कि कल पैदा हुआ और लोग उसको जपने लगे। गायत्री मंत्र स्वयं जो हम बोलते हैं कि परमात्मा एक ही है, तो वही गायत्री मंत्र है। गायत्री ब्रह्म पर ब्रह्म है। सारी समस्त ब्रह्मांड की जितनी भी शक्तियां हैं उसके चौबीस अक्षर में समाहित हैं। चाहे वो दुर्गा हो, काली हो, राम हो, कृष्ण हो, हनुमान हो, ऐसी चौथी चौ, चौबीस गायत्री हैं। दुर्गा हो, काली हो, सीता हो, राधा हो, जितनी भी समस्त ब्रह्मांड की शक्तियां हैं वो सब की सब इसमें समाहित हैं। तो गायत्री मंत्र के जपने से मात्र से आप सारी शक्तियों को एक साथ जप लेते हैं। जब हम गायत्री मंत्र जपते हैं तो उसके जपने मात्र से उन समस्त शक्तियों की पूजा हो जाती है जो हम अलग-अलग तरीके से करते हैं। इसलिए जो व्यक्ति गायत्री मंत्र का जाप करता है उसे ना तो किसी नवग्रह की पूजा करना पड़ती है, न किसी काली की, न किसी दुर्गा की, किसी भी देवी देवता की फिर पूजा करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि यह परम पिता परमेश्वर है, यह परम ब्रह्म है। गायत्री परम ब्रह्म है। तो परमात्मा में कभी बदलाव नहीं होता, परमात्मा कभी नहीं बदलता। अनंत काल से वो चला आ रहा है, लेकिन उसमें किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं हुआ है। बाकी सृष्टि की जितनी भी चीज़ें इस सृष्टि में हैं उन सब का बदलाव होता जाता है। तो मित्रों, ऐसे महान मंत्र का हमें नित्य निश्चित रूप से जाप करना चाहिए। जो भी हमसे जुड़े हुए हैं और जो हमारे वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, उन्हें कम से कम संकल्प लेना चाहिए कि वो एक माला कम से कम नित्य गायत्री मंत्र का जाप जरूर करें। तो निश्चित रूप से उनके आने वाले जीवन में कई प्रकार की समस्याओं का समाधान होगा, किसी प्रकार की कोई भी कठिनाई नहीं होगी। और आपको गायत्री जपने के माध्यम से, जपने को लेकर के किसी प्रकार की कोई भी शंका है तो आप हमसे कभी भी व्हाट्सएप के माध्यम से या टेलीफोन के माध्यम से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। लेकिन बेटर हो कि पहले आप व्हाट्सएप पर जो है अपना शंका भेजें, और हमें यदि ऐसा लगेगा कि नहीं आपसे फ़ोन पर चर्चा की जाए तो फिर हम आप उसको इन्फॉर्म करेंगे कि आप फ़ोन पर चर्चा कर लें, क्योंकि फ़ोन कॉल्स इतने आते हैं कि हम बहुत कम आजकल फ़ोन उठाते हैं। दिन में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ फ़ोन आते हैं, तो सभी फ़ोनों को अटेंड करना संभव नहीं हो पाता। और जो ऐसे फ़ोन होते हैं जिनका हमारे पास में नाम नहीं, हम वो ज़्यादातर उन फ़ोनों को रिसीव नहीं कर पाते हैं, उन फ़ोनों को हम रिसीव नहीं करते हैं। तो मित्रों, आपको कभी भी किसी प्रकार की जानकारी आप हमारे व्हाट्सएप मैसेज पर भेज करके उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और निश्चित रूप से आप गायत्री जपें, आपको कई प्रकार की सफलताएं प्राप्त होंगी।
आप लोगों ने यदि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मित्रों, तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार बनाए रखें। आपका दिन मंगलमय हो। माँ गायत्री, पूज्य गुरुदेव माँ गायत्री माता की हमेशा आपके जीवन पर कृपा बनी रहे। इन्हीं कामनाओं के साथ में हमें विदा दें। नमस्कार।